जैसा कि आप सबी लोगों पता चली गया होगा कि Battlegrounds Mobile India के Pre-Registration 18 मई को आने वाले हैं यानि कि आच से ठीक 4 दिन बाद आपको Battlegrounds Mobile India Play Store पर देखने को मिलने वाला है क्योंकि लगबग लगबग इस Announcement के 2 घंटे से उपर होई चुके हैं यहाँ पर मैं आपको कुछ Extra Information देने वाला हूँ Battlegrounds Mobile India को लेकर उसका Play Store का जो First Look है अभी वह आप देखने वाले हैं इस गेम का Size क्या होने वाले हैं और इस गेम के लिए आपके Mobile में कितनी RAM होनी चाहिए और जो आपके Android वर्जन है वह कितना होना चाहिए तो वीडियो को गईज अगर आपने भी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना चैनल पर नहीं है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना इस वीडियो का जो Credit है वह प्रियांग को जाता है क्योंकि लगली गईज उनका जो यह Play Store वाला लिंक अफिशिल वेस्टाइट पर सोग कर रहा था वो ओपन हो गया तो हो सकता है कि उन्होंने पहले ही ओपन किया हो तो जैसे यह Play Store आया था कुछ दिर बाद हो सकता है यह option किसी का ओपन नहीं हो पा रहा हो कोई भी कारण हो सकता है क्योंकि यह हमारा प्रेस्टेशन का जो option वह 18 माई को देखने को मिलने वाला है यानि कि आज से ठीक चाल दिन बाद तो चलिए इसका Play Store को फर्स लुक देख लेते हैं और भी यहां पर कोई इसकी डेटेल हम लोग देखने वाले हैं अगर आप मोबाइल पर खोलेंगे तभी यह Play Store का option आपको नीचे देखने को मिलेगा कब तक देखने को मिले गई यह तो अभी किसी को नहीं पता तो बड़ गई अभी यहां पर आप अनॉस्मेंट देख पा रहे हैं पुरा क्लियरली हो चुका इसका ओफिसल विबसाइट पर यह 18 मही को Battlegrounds Mobile India के PlayStation Play Store पर स्टार्ट हो जाएंगे और यहां पर गैस जो इसका लिंक दिया हुआ है Play Store का जैसे गैस देख सकते उस पर क्लिक किया गया तो यहां पर Battlegrounds Mobile India Play Store के उपने को इसका लोगो आ गया है तो इस टाइप से इसका कुछ लोगो होने वाला है और भी इस यहां पर about this game पर अगर आप जाके देखेंगे तो यहां पर आपको कुछ details दे दी जाएंगे वेलकम तो Battlegrounds Mobile India इसके नीचे के सबसे इंपॉर्टन चीज़ दी हुए Battlegrounds Mobile India recommended system requirement Android 5.1.1 और अब और अडलिस 2GB RAM तो इसके लिए आपके पास 2GB RAM होना चाहिए स्रिट में और जो अचे हुए हैं और अभी आज के दिन में हमें यह official announcement देखने को मिल गई है बाकी इस से related अगर कोई भी information आती है कोई भी leaks आती है तो वह मैं आपके साथ जरूर शेयर कर दूँगा तो फ्लाल के इस वीडियो में इतना कुछ share करना चाहते थे वीडियो अच्छी लगी हो तो